Welcome to ACE UPPSC. मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम UPPSC Mains 2021 और 2022 के लिए मेंस आंसर राइटिंग जो है वो प्रैक्टिस करेंगे। तो देखिए, अगर आप 2021 में हैं तो आप इस आंसर को देखिए और अपनी लैंग्वेज में लिखने की कोशिश करिए। अगर आप 2022 के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हैं और अभी आपने प्रिपरेशन स्टार्ट करी है, आपका जीएस कंप्लीट नहीं हुआ है, तो एटलीस्ट आप एक बार इस वीडियो को देखिए तो आपको काफ़ी सारी नॉलेज होगी। अगर आप अभी आंसर राइटिंग भी नहीं कर रहे हैं, ये 2022 के बारे में बात हो रही है, अगर आप आंसर राइटिंग नहीं कर रहे हैं तो एटलीस्ट इस वीडियो को तो ज़रूर ही देख लीजिए, तो आपको ज़्यादा हेल्प होगी और आपको आंसर लिखने का जो आइडिया होगा, आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो ये क्वेश्चन है, what has been the impact of self help group on India's rural life, discuss. तो ये क्वेश्चन जो है UPPSC Mains 2018 में आया था, 125 वर्ड्स में लिखना था, आपका 8 मार्क्स का ये क्वेश्चन था। तो ये आपका GS 2 है, टॉपिक डेवलपमेंट प्रोसेस जो है आ, आपका वहाँ से है, जिसमें role of NGO, self help group और ये सारे जो टॉपिक हैं वहाँ का ये आपका है। तो टॉपिक जो 12 है GS 2 का, उसका क्वेश्चन है। तो आपका क्वेश्चन में क्या पूछा है, what has been the impact of the self help group on the rural life. तो इसमें पूछा है क्वेश्चन, आपको अगर देखना है तो ये क्वेश्चन है, इम्पैक्ट बताना है सेल्फ हेल्प ग्रुप का और कहाँ, रूरल लाइफ पे। तो ये क्वेश्चन के दो पॉइंट है, एक तो इम्पैक्ट बताना है और आपको जो है रूरल लाइफ पे बताना है। तो इन दोनों चीज़ों को आपको जो है आंसर में अपने कैटर करना पड़ेगा। तो हमें पता है हम अपना आंसर कैसे लिखते हैं, जैसे पहले इंट्रोडक्शन हो गया। इंट्रोडक्शन में इसमें क्या लिखेंगे आप, एक थोड़ा सा डिफाइन कर देंगे एक लाइन में, सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होता है, एक थोड़ा थोड़ा ब्रीफ बैकग्राउंड दे देंगे सेल्फ हेल्प ग्रुप का। फिर बॉडी, बॉडी में जो हमेशा जो क्वेश्चन की जो हेडिंग होती है उसको ही हमेशा लिए करिए कि क्वेश्चन की क्या डिमांड है। तो इसमें क्वेश्चन की डिमांड क्या है, impact of self help group on India's rural life. तो ये बॉडी में जो है हम इम्पैक्ट लिखेंगे। फिर उसके बाद आ गया आपका कंक्लूजन। कंक्लूजन में आप इसको एक पॉजिटिव फीडबैक के साथ, या आप कुछ भी क्रिटिकल क्रिटिसिज्म कर रहे हो या फिर कुछ भी दे रहे हो, उसके साथ आप इसको कंक्लूड कर देंगे। ओके, तो हम अपना आंसर स्टार्ट करते हैं। तो हम पहले से एक छोटी सी डेफिनेशन देते हैं। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होता है, तो self help group are small group of people especially from rural areas who pool their resources and saving together. Saving together. तो सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होता है कि स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जो बेसिकली रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं, वो अपने सारे रिसोर्सेज एक साथ पूल करते हैं और साथ में ही जो है वो सेव करते हैं। तो दीज आर द स्मॉल, मतलब एक तरह से आप इसको बोल सकते हैं कि एक अनऑर्गेनाइज सी चीज़ है जिसमें आप एक ग्रुप मिलके जो है वो काम करता है। एक छोटा सा ग्रुप, मतलब मिनिमम मिनिमम पाँच लोगों का और मैक्सिमम ट्वेंटी लोगों का, इस टाइप से एक ग्रुप मिलके जो है वो काम करता है। तो ये सेल्फ हेल्प ग्रुप होता है। फिर उसके बाद एक थोड़ा सा ब्रीफ बैकग्राउंड देंगे कि in India in India self help group emerged in organized way during seventh five year plan. देखो जो जितनी भी ये सारी मैंने शॉर्ट फॉर्म लिख रखी है ग्रुप की, स्पेशली की, सेवन फाइव ईयर प्लान, तो इन सारी चीज़ों को अवॉइड करिएगा एग्जाम में, इसको पूरा लिखने की कोशिश करिएगा। Seven five year plan 1985 to 90 for poverty eradication. तो ये आपका इंट्रोडक्शन हो गया, आप अपने डेफिनेशन दे दी, एक हल्का सा ब्रीफ बैकग्राउंड दे दिया। नेक्स्ट है आपका बॉडी। तो बॉडी क्या है? Impact of self help group on India's rural life. तो impact of self help group on India's rural life. पहला पॉवर्टी एलिविएशन, बेसिकली क्या होता है सेल्फ हेल्प ग्रुप में, सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है प्रमोट करता है small saving among its member और ये एक मेजर रोल प्ले करता है पॉवर्टी एलिविएशन का इन रूरल एरिया। तो self help group promoting small saving among its members and it plays a major role in poverty alleviation in rural area. तो इसमें पूछा है कि इम्पैक्ट क्या है सेल्फ हेल्प ग्रुप का इन इंडियाज rural life में। तो बेसिकली uh, जो पॉवर्टी एलिविएशन करता है। दूसरा है दूसरा है it mobilize women from rural area. तो बेसिकली जो जितनी भी आपकी विमेन हैं उनको एक तरह से उनको ऑर्गेनाइज करने पे, एक ऑर्गेनाइज करने पे जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है उसने बहुत बड़ा काम किया है। तो इसमें थोड़ा सा आप डाटा भी लिख सकते हैं कि according to estimate about 46 million poor women are mobilized through self help group. How self help group कैसे मोबिलाइज हुई हैं? सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है इनको प्रोवाइड करता है financial intermediation solution for unbanked rural women. तो देखो जब आपका कोई गांव का इंसान होता है और वो बैंक में जाता है, उसको लोन चाहिए होता है या कुछ चाहिए होता है, तो जो लोन है वो मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये सेल्फ हेल्प ग्रुप की जो लोग मेंबर होते हैं, मतलब वेमेन होती हैं, तो इसमें पाँच मिनिमम हो गई या बीस मैक्सिमम हो गई, तो ये जब जाती हैं तो इनके इनको जो लोन मिलना या क्रेडिट फैसिलिटी होती है, जो फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ होती हैं, वो उसके जो मिलना होता है वो थोड़ा काफ़ी आसानी से मिल जाता है। तो इसमें जो है ये विमेन को जो उनका अपना काम है उसके मतलब स्ट्रेंथन करता है विमेन को, उनको मोबिलाइज करता है विमेन को। तो ये सारी चीज़ों में जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है हेल्प करता है। दूसरा सोशियो इकोनॉमिक बेनिफिट्स। अब सोशियो इकोनॉमिक बेनिफिट क्या प्रोवाइड करता है सेल्फ हेल्प ग्रुप? तो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है provide economic self independence and reduce exploitation by money lenders. तो क्या करता है ये आपका इकोनॉमिक सेल्फ इंडिपेंडेंस जो है वो प्रोवाइड करता है और जो मनी लेंडर्स है उनसे एक्सप्लॉयटेशन रिड्यूस करता है and create awareness about education. तो ये आपको सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है वो क्योंकि जब आप जो एक कम्युनिटी है वो एक साथ एक काम कर रहे हैं, साथ में है, उनका जो है पार्टिसिपेशन लर्निंग हो रही है, तो इस वजह से क्या है कि आप में जो है जागरूकता बढ़ेगी, आपको चीज़ों के बारे में पता होगा। तो ये आपकी एक तो इकोनॉमिक सेल्फ इंडिपेंडेंस देता ही है और एजुकेशन के बारे में भी अवेयर करता है। नेक्स्ट हो गया एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, कि self help group creating self employment. आप यहाँ ध्यान रखना, जो जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ ये क्रिएट करता है वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होते हैं, मतलब आप जो है सेल्फ एम्प्लॉयड इससे क्रिएट होते हैं। तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है वो क्रिएट करता है कि आप जितना भी आप अपना लघु उद्योग है या फिर इस टाइप के जो काम हैं, आप आपको क्रेडिट फैसिलिटी आपको बैंक से प्रोवाइड हो जाएगी और आप अपने काम जो है जो पाँच दस लोग हैं वो मिलके शुरू कर सकते हैं। नेक्स्ट हो गया Improve status of women in family and society. तो जब विमेन एम्पावर्ड होती हैं तो उनका जो स्टेटस है वो जो ऑटोमेटिकली जो है वो सोसाइटी में जो है वो इन्हेंस हो जाता है। तो अब जब वुमेन वोकल होगी, वो सेल्फ इंडिपेंडेंट होगी, उसको एजुकेशन हो, अवेयरनेस होगी, तो उसका जो स्टेटस है वो ऑटोमेटिकली जो है वो सोसाइटी में ऑब्वियसली बढ़ ही जाएगा। तो जो विमेन है, विमेन को जो है सोशल कैपिटल बिल्ड करने के लिए वो हेल्प करता है, build social capital, social capital और economic empowerment, which, uh, which le- which, uh, leads to the, uh, improved status of women in, uh, family and society. तो ये इसका बेसिकली ये इसका इम्पैक्ट है सेल्फ हेल्प ग्रुप का। फिर नेक्स्ट आपका हो गया, नेक्स्ट आपका हो गया it improve health and standard of living. अब देखिए, जब आप इकोनॉमिक एम्पावरमेंट मिल रही है और आपके अंदर अवेयरनेस आ रही है तो ऑब्वियसली आपकी जो है हेल्थ और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग तो इम्प्रूव होगी। तो हेल्थ और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी इम्प्रूव करता है, क्योंकि इसमें क्या है कि आप जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप में जो है एक तरह की पार्टिसिपेटरी लर्निंग होती है। पार्टिसिपेटरी लर्निंग होती है मतलब आपके जो है मिनिमम पाँच से बीस लोग जो है वो आपस में ग्रुप बनाते हैं, they talk about they talk about the specific topic, economic empowerment होता है, तो इट्स अ पार्टिसिपेटरी लर्निंग। तो इस रिसर्च में ये देखा गया है कि uh, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं उनकी जो विमेन होती हैं उसकी वजह से फोर्टी नाइन परसेंट जो है रिडक्शन हुआ है इन मैटरनल मोर्टेलिटी। तो मैटरनल मोर्टेलिटी में जो है अब ऑब्वियसली विमेन जो है एम्पावर्ड होंगी, उनकी जो जो स्टेटस है विमेन का जो फैमिली और सोसाइटी में बढ़ेगा, उनकी ऑब्वियसली उनकी हेल्थ भी बढ़ेगी, जो उनकी डिलीवरी है वो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज होंगी विमेन की, और उनका एक सेइंग रहेगी अपनी फैमिली के अंदर, तो ऑब्वियसली जो है आ, आ, उनको अच्छा न्यूट्रिशन फूड मिलेगा, तो ऑब्वियसली जो है मैटरनल मोर्टेलिटी तो रिड्यूस होनी ही है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इट ऑल लीड्स टू, मतलब ये सारी जो इनका मेन कॉज है, यू कैन से दैट जो विमेन है उसको रूरल एरिया में एज अ सेकेंडरी जेंडर माना जाता है। तो ये मैटरनल मॉर्टेलिटी हो गया, पुअर कंडीशन होती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ नहीं होती है, एक्सेस नहीं कर पाते हैं, तो इनकी वजह से जो है मैटरनल मॉर्टेलिटी होती है। तो अगर सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है इस सारी चीज़ों का जो गैप है उसको फिल करने में जो है बहुत जो है हेल्प करता है। तो improve health and standard of living. Basically जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है एक स्पेशल फोकस देता है ऑन रूरल एरिया। कैसे? uh, जैसे जो आपकी जो है national rural livelihood mission scheme है उसके अंदर जो है एक स्पेशल अटेंशन दी जाती है जो भी विमेन है अंडर बीपीएल उनको स्पेशल अटेंशन दी जाती है। और इसी स्कीम के अंदर जो है वो एक मतलब एक फोकस एक और दिया जाता है कि जो है कैपेसिटी बिल्डिंग हो सेल्फ हेल्प ग्रुप की, कैपेसिटी बिल्डिंग हो ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुप। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप की कैपेसिटी बिल्डिंग होगी तो इसके अंदर जो मेंबर्स हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग होगी, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग होगी तो ओवरऑल जो है वो आपके रूरल एरिया में जो है वो डेवलपमेंट होगा। तो ये सारे आपके जो है वो पॉइंट्स हो गए, हमने एक इंट्रोडक्शन दे दिया एंड फिर उसके बाद हमने इसका इम्पैक्ट देख लिया, इम्पैक्ट क्या है सेल्फ सेल्फ हेल्प ग्रुप का ऑन रूरल लाइफ। अब हम इसका जो है इसका जो है हम एक कंक्लूजन लिख लेते हैं। तो कंक्लूजन ये हुआ कि जो जो हमारे जो ज़्यादातर जो सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं वो लोकल लेवल पे काम करते हैं और वो ज़्यादातर जो है एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में जो है वो इन्वॉल्व रहते हैं। तो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहते हैं तो हमें जो क्या, क्या करना चाहिए कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं उनको रूरल एरियाज़ में भी मतलब नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में भी इंट्रोड्यूस करना चाहिए। तो सरकार को यही स्टेप लेना चाहिए कि मोस्ट ऑफ द जो most of the self help groups हैं एट लोकल लेवल, बहुत लोकल लेवल पे होते हैं and engaged in agriculture activities. तो self help group in rural area should be introduced to non-agriculture business non agriculture business too and should be provided state of art machinery by government. तो ये आपका कंक्लूजन हो गया कि मतलब जो most of the self help group हैं वो लोकल लेवल पे हैं, वो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में इंक्लूडेड हैं, उनको इंट्रोड्यूस करना चाहिए नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में भी, और, और ये सारे जो इनिशिएटिव हैं वो गवर्नमेंट को लेने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपकी हो गई। आप, अ, कुछ और पॉइंट्स अगर आप ऐसे सजेशन दे सकते हैं कि, अ, अ, मतलब इनके अंदर लैक ऑफ टेक्नोलॉजी है, मार्केट एक्सेस नहीं है, तो गवर्नमेंट जो है मार्केट एक्सेस प्रोवाइड करे। इंफ्रास्ट्रक्चर, अ, नहीं है, रोड रूरल कनेक्टिविटी नहीं है, तो गवर्नमेंट जो है रोड एंड रूरल कनेक्टिविटी भी प्रोवाइड कर सकती है। तो रोड एंड रूरल कनेक्टिविटी भी प्रोवाइड कर सकती है। इन लोगों के पास ट्रेनिंग नहीं होती है, तो गवर्नमेंट जो है कुछ ऐसा कर सकती है कि इनको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करे, कनेक्टिविटी प्रोवाइड करे। मतलब ये आप जो है कंक्लूड करके मतलब आप इनमें से कोई भी पॉइंट आपको लिख सकते हैं। इन लोगों की अच्छे से मॉनिटरिंग होनी चाहिए और माइक्रो एंटरप्राइजेस को जो है प्रमोट करना चाहिए, तो मॉनिटरिंग भी होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप जो है इसमें देख सकते हैं। तो अभी ये जो है 8 नंबर का ही क्वेश्चन था। आप जितने भी मार्क्स का जिस हिसाब से क्वेश्चन आए आप अपने आंसर को जो है वो छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो ये जो है हमने इसका आंसर देख लिया है। आ, मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। आप जो है अपनी लैंग्वेज में भी इसको लिख सकते हैं, आपको कुछ और पॉइंट इंट्रोड्यूस करने हैं आप उसको कर सकते हैं। Thank you and all the best.